हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर आया हूं जो कि है रेलवे से जुड़े, और दोस्तों ये रेलवे के साथ साथ कोरोना वायरस से भी जुड़ी हुई है। दोस्तों मैं बताऊंगा कि कोरोना वायरस की इस महामारी में रेलवे ने क्या इनिशिएटिव लिए हैं पेशेंट की सुरक्षा के लिए। दोस्तों सारी बातें होंगी, मैं आपको बताऊँगा कि क्या सब बड़े बदलाव होने जा रहे हैं। दोस्तों इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूँ, मेरा आपसे आग्रह है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि रेलवे का यह फैसला आपको कैसा लगा। चलिए दोस्तों आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों आपको पता होगा कि भारत में कोरोना वायरस बहुत ही तेज़ी के साथ फैल रहा है और आने वाले समय में यह और भी तेज़ी के साथ फैलेगा। दोस्तों इससे मौत का आंकड़ा भी धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है और यह पहले ही विश्व के जो सबसे बड़े पाँच देश हैं उनमें तो तबाही दिखा ही चुका है, साथ ही विश्व के लगभग दो सौ देशों में अपनी तबाही दिखा चुका है और दिखा रहा है। दोस्तों आने वाले समय में भारत में हॉस्पिटल्स और उनके जो आइसोलेशन वार्ड है इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है। तो दोस्तों इसी को लेकर रेलवे ने एक प्रस्ताव दिया है हेल्थ मिनिस्ट्री को कि क्यों ना रेल के डिब्बे जो पड़े हुए हैं, जो जिस जो अभी ट्रेनें नहीं चल रही हैं, उनको एक आइसोलेशन वार्ड के रूप में इस्तेमाल किया जाए। दोस्तों यह कैसे होगा और कितने बेड्स इससे बन जाएंगे, सब कुछ इस वीडियो में मैं बताऊंगा। दोस्तों जो रिपोर्ट्स आई हैं उसके मुताबिक जो बताया गया है कि भारत में टोटल बारह हज़ार छः सौ सत्रह ऐसी ट्रेन हैं जिसमें कोचों की संख्या तेईस से लेकर तीस के बीच में है। और दोस्तों यदि इन ट्रेनों का उपयोग करके आइसोलेशन वार्ड्स बनाए जाए तो करीब हर ट्रेन में एक हज़ार वार्ड बनाए जाएंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से यदि हम देखें तो भारत में अभी टोटल पचहत्तर सौ से ज़्यादा रेलवे स्टेशन हैं और दोस्तों यदि इन इस प्रकार से बेड्स बनाए जाएं तो टोटल दस करोड़ बेड बन जाएंगे इन ट्रेनों का उपयोग करते हुए, जिन्हें रेलवे और हेल्थ मिनिस्ट्री एक आइसोलेशन वार्ड के रूप में इस्तेमाल कर पाएगी और ये एक मिनी हॉस्पिटल की तरह दिखने लगेंगे। और दोस्तों यदि भारत की करीब दस परसेंट पॉपुलेशन कोरोना वायरस से संक्रमित हो जाती है तो करीब भारत में 1.3 बिलियन लोग इससे संक्रमित होंगे, लेकिन हमारे पास जो बेड्स होंगे वो करीब 10 बिलियन होंगे। तो इससे तो मतलब एक प्रकार की वो बन गई कि भारत में ट्रेनों की इतनी कैपेसिटी है कि वो भारत की करीब 10 परसेंट से ज़्यादा की पॉपुलेशन को अपने आइसोलेशन वार्ड में स्थापित कर पाएगा और इससे जो हॉस्पिटल्स में जो एक प्रकार का रश आएगा, भीड़ आएगी अत्यधिक मात्रा में, वह भी कम हो जाएगा और दोस्तों इससे बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा। और दोस्तों जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उसके मुताबिक सबसे पहले साउथ इंडिया में इसका उपयोग होने वाला है साउथ सेंट्रल रेलवे जोन की ट्रेनों पे, और इसमें सबसे पहले राजधानी एक्सप्रेस के कोचों का यूज किया जाएगा क्योंकि उनकी क्वालिटी और उनकी जो मेंटेनेंस इत्यादि है वो बहुत ही अच्छी होती है। जैसा कि आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रहा होगा जिसमें एक गली दिख रही है जो कि फर्स्ट एसी राजधानी में आपको दे, देखी देखी जाती है। और दोस्तों इसी प्रकार से अन्य ट्रेनों का भी धीरे धीरे उपयोग किया जाता है यदि भारत में कोरोना वायरस के मरीजों की संख्या बढ़ती है। तो दोस्तों कैसा लगा आपको रेलवे का यह फैसला और रेलवे का यह प्रस्ताव, जरूर कमेंट करके जरूर बताइएगा। यदि आपका कोई सुझाव या शिकायत है तो आप Instagram पे जा सकते हैं, जहां पे हम उस सुझाव या शिकायत के बारे में डिटेल्स के साथ डिस्कशन करेंगे। दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन थी जो मुझे आपको आज के वीडियो में देनी थी। दोस्तों कैसी लगी आपको आज की वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।